नमस्कार, मैं doctor Atul Gupta, neurosurgeon, Manipal hospital Ghaziabad में हूँ। आज हम यहाँ BrainTumor के ऊपर डिस्कशन करेंगे। आम जनता में BrainTumor के नाम से डर पैदा हो जाता है। इसी के विषय में मैं आपसे कुछ डिस्कस करना चाहता हूँ। BrainTumor के नाम से डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब BrainTumor का इलाज बहुत अच्छा संभव है, क्योंकि न्यूरोसर्जरी में तकनीक और ऑपरेशन काफ़ी एडवांस हो चुके हैं। BrainTumor की पहचान के लिए दो सिम्टम्स बहुत कॉमन हैं। सुबह का सिर दर्द, बहुत तेज़ सिर दर्द जो किसी दवा से ठीक ना हो और साथ में उल्टी आए, तो समझ लीजिए आपके ब्रेन में कोई गांठ या ट्यूमर हो सकता है। और दूसरी पहचान है अचानक दौरे पड़ना, खास करके एडल्ट में 30-40 की उम्र के बाद किसी को अगर दौरे पड़ते हैं पहली बार लाइफ में, तो ये मान के चलें कि उसमें हो सकता है BrainTumor हो। BrainTumor की जांच के लिए सबसे अच्छा इन्वेस्टिगेशन एमआरआई है। एमआरआई से तुरंत ही मालूम पड़ जाता है कि किसी भी व्यक्ति को BrainTumor है या नहीं। BrainTumor अमूमन दो तरह के होते हैं, एक कैंसरस और एक नॉन कैंसरस। कैंसरस तो सर्जरी करने के बाद भी दोबारा बन जाते हैं, बट आधे से ज़्यादा ट्यूमर नॉन कैंसरस होते हैं, जिनको हम मेडिकल साइंस में बिनाइन ट्यूमर्स कहते हैं। आजकल दोनों ही तरह के ट्यूमर का सफल इलाज संभव है और सफल ऑपरेशन भी संभव है। ये सारी सुविधाएं Manipal Hospital Ghaziabad में अवेलेबल हैं। अगर इन सब में से किसी को कोई समस्या है या इस तरह के कोई सिम्टम्स हैं, तो वो हमसे यहाँ Manipal Hospital Ghaziabad में आके संपर्क करें और उसकी समस्या का निदान कर दिया जाएगा। धन्यवाद।